श्री राधे राधे। भक्तों, जो दिव्य आत्मा होते हैं, अर्थात आत्मा की दैवी शक्ति जिसके अंदर रहती है, जो आसुरी संपदा से दूर रहते हैं, जो दैवी संपदा से विभूषित रहते हैं, ऐसे ही लोग महान भक्त होते हैं, महान संत होते हैं। उनके पिछले जन्म के संस्कार निश्चित होते हैं, इसमें कोई संदेह नहीं है। पिछले जन्मों की भक्ति उनकी ऐसी होती है कि जो सत्वगुणी को आकृष्ट कर लेती है, चराचर का प्रभाव उसके ऊपर पड़ता है और वो अपना प्रभाव चराचर के ऊपर डालता है। आसुरी संपदा वाले को धर्षित कर देता है, दैवी संपदा वाले उसके प्रेम में आकृष्ट हो जाते हैं। कल आप श्रवण कर रहे थे कि घोड़ा भी उनका हितैषी और प्रेमी बन गया था। सिद्ध महापुरुष भी उनको गोद में बैठा के अपना स्तनपान कराने का प्रयास करते थे। और पूर्व जन्मों के संस्कार के कारण गीत गोविंद जैसे दिव्य ग्रंथ, जो माधुर्य भाव की पराकाष्ठा का ग्रंथ है, उसमें भी उनको आनंद आने लगा था केवल पहले दर्शन में ही। और विकट संकट जो ट्रेन का एक्सीडेंट होने वाला था, उसको जानने वाला घोड़ा उनको उधर जाने से रोक लिया। ये आपने कल श्रवण किया था। इसी तरह से भक्तों, आसुरी संपदा वाले को युद्ध करके परास्त कर देना उनकी दैवी संपदा की शक्ति थी। आज मैं आपको ऐसा ही प्रसंग सुनाने जा रहा हूं। पहले धीरेन्द्रनाथ जी, जो बाद में संत गौरांग दास बाबा बनते हैं, ये जब गौरांग दास जी हो जाते हैं तब तो वृंदावन में रहते हैं, लेकिन अभी मैं उनके बचपन की बात सुना रहा था आपको। वो दार्जिलिंग से एंट्रेंस की परीक्षा, एंट्रेंस आप समझिए हाई स्कूल जिसको बोलते हैं, वो परीक्षा प्रथम श्रेणी में पास करके धीरेन्द्रनाथ कलकत्ता के संस्कृत कॉलेज में भर्ती हुए।
और फणींद्र कुमार भी जो भाई था उनका, वो एंट्रेंस पास करने के बाद कलकत्ता में आ गया। इस समय वैद्यनाथ में धीरेन्द्रनाथ के मकान के आसपास भूतों का आतंक था और उनके मकान के सामने एक आम का वृक्ष था। कई दिनों से लगातार रात्रि के समय उसकी एक डाल से अग्नि की एक धार जैसी प्रवाहित होती थी। उसे देख करके अड़ोस पड़ोस के लोग आतंकित थे। उसके पास जाने की कौन कहे, शाम से ही सब घर का दरवाजा बंद कर भीतर बैठ जाते थे। उन्हें भय था कि कहीं बाहर जाने से भूत चिपट न जाए। इसी समय धीरेन्द्र नाथ जी का वहां आना हुआ। वही गौरांग दास बाबा बचपन में धीरेन्द्र नाथ जो थे उनका आना हुआ, तो उन्हें ये देखकर बड़ा कौतूहल हुआ। वे एक दिन संध्या समय से ही वृक्ष के नीचे बैठ गए। अब आप समझिए, जहां लोग जाने से डरते थे कि वहां भूत आग की बौछार करता है, वहां जाने से इतना डरते थे कि लोग घर बंद कर देते थे, अपने अपने घरों के अंदर दरवाजा लगा के बैठ जाते। वो वहां कोई जाना नहीं चाहता था, वहीं ये धीरेन्द्रनाथ पहुंचे जानबूझ के। और जब उस पर उस जगह बैठे जब, तो महाराज पेड़ से जहाँ भूत का निवास था, अग्नि का धार निकलना प्रारंभ हुआ। जिस पेड़ के ऊपर से अग्नि की धार नीचे गिर रही थी, वो तुरंत उस पेड़ पर चढ़ गए धीरेन्द्रनाथ। लोग मना करने लगे, अरे बेटा मत जा मत जा, भूत है भूत है भूत आग की बौछार कर रहा। उन्होंने किसी की नहीं सुनी और डाल के पास जा करके अग्नि शिखा का निरीक्षण किया और देखा कि पानी के झरने की तरह उसमें से अग्नि निकल रही है। तो उन्होंने हाथ बढ़ाकर अंजलि में उस आग को भरना चाहा। अब आप निर्भयता देखिए, भक्त निर्भय होता है भक्तों, वो अपने प्रभु के ऊपर विश्वास करता है, इसलिए वो डरता नहीं। तो गिरती हुई भूत से जो आग गिराई जा रही थी उसको हाथ में लेना चाहे कि इसमें सच्चाई कितनी इस आग में, पर उनका हाथ नहीं जला। उस आग की धारा में धीरेन्द्रनाथ का हाथ नहीं जला और कुछ हाथ में आया भी नहीं, बस दिखाई पड़ता था कि आग गिर रही, हाथ में आग नहीं आई और न जला हाथ। इससे सबको निश्चय हो गया कि यह अवश्य किसी प्रेत का ही चमत्कार है जो दिखलाई पड़ती आग गिरती हुई।
और उसी समय उनके छोटे भाई फणींद्र कुमार ने कलकत्ता से उन्हें लिखा, मेरे मित्र चारु अपनी माँ, बहन और मासी के साथ वायु परिवर्तन के लिए वैद्यनाथ जा रहे हैं, तो उनके लिए कोई घर ठीक कर दीजिएगा। अब धीरेन्द्र धीरेन्द्रनाथ ने अपने घर के पास ही पूर्ण बाबू के मकान में उनके रहने की व्यवस्था कर दी। घर बहुत दिनों से खाली पड़ा था। लोगों का कहना था कि उसमें भूतों का वास है। न जाने वो खाली पड़ा था इसलिए भूतों के घर के नाम से प्रसिद्ध हो गई शायद, क्योंकि वो खाली रहा बहुत दिन तो लोग कहने लगे भूतों का घर है, या सचमुच भूतों का घर था, कुछ इसका ठीक पता तो था नहीं, तो उसमें कोई डर के कारण रहना पसंद नहीं करता था कि नहीं नहीं इसमें हम नहीं रहेंगे। जो भी हो, धीरेन्द्र को इस बात का पता किसी तरह से नहीं हो पाया था उस समय। तो घर उनके पड़ोस में होने के कारण वो चारू बाबू के रहने के लिए अनुकूल था, तो उन्होंने वहाँ ठहरा दिया। उन्हें तब तक मालूम नहीं था कि भूत वाली कोई बात है यहाँ। और धीरेन्द्र भी वायु परिवर्तन के लिए इस समय वैद्यनाथ में ठहरे हुए थे, तो चारू के पास उनका उठना बैठना होने लगा। अक्सर रात में दोनों चारू के निवास स्थान पर ही शतरंज खेला करते। एक रात जब वो शतरंज खेल रहे थे तो घर के भीतर से किसी के चीखने की आवाज आई, तो चारू और धीरेन्द्र भागकर भीतर गए। देखा कि चारू की बहन रसोई घर में मूर्छित पड़ी है। माँ और भाभी भयभीत हैं। चारू ने पूछा, क्या हुआ माँ? वो बोली, अभी थोड़ी देर हुई, ये मुझसे बोली माँ भूख लगी है, तो मैंने कहा जा रसोई घर में बहू है उससे खाने को ले ले। ये जैसे ही रसोई घर में गई चीख मारकर गिर गई। न जाने एकदम क्या हो गया इसको। तो चारू ने बहन के मुंह पर पानी का छींटा दिया और पंखा किया। थोड़ी देर में वो उठ बैठी। उसकी आंखें बिल्कुल लाल थीं और बाल बिखरे हुए। धीरेन्द्रनाथ को देखकर बोली, इस ब्राह्मण के लड़के को यहां से हटा दो। चारू ने कहा, क्या कह रही है, ये तो धीरेन्द्र है।
तो फिर वो बोली, बात ये थी भक्तों, वो लड़की तो बोल नहीं रही थी, उसके ऊपर प्रेत बोल रहा था। फिर वो जोर से बोली, नहीं नहीं, हटाओ इसे, हटाओ इसे। उसने जोर जोर से चिल्लाते हुए जब कहा नहीं, पहले तो डांट कर कहा था इस ब्राह्मण के लड़के को यहाँ से हटा दो, और जब नहीं हटाया तो फिर बोले नहीं नहीं हटाओ इसे, चिल्ला कर कहा। तो चारों ने उसे कमरे में ले जाकर चारपाई पर बैठा दिया, पर वो कुछ भयभीत जैसे धीरेन्द्र को देख रही थी, और किसी को देख के भयभीत नहीं हो रही थी वो जिसके ऊपर प्रेत की आत्मा आई हुई थी, लेकिन धीरेन्द्र को देखकर डरती थी वो। तो धीरेन्द्र को कुछ संदेह हुआ। उन्होंने परीक्षा के लिए उसके हाथ में एक पुस्तक दिया। उस पुस्तक का नाम था श्री श्री रामकृष्ण कथामृत। भक्तों, रामकृष्ण परमहंस का चरित्र है उसमें। तो पुस्तक का नाम है श्री श्री रामकृष्ण कथामृत। तो ये पुस्तक दिया उस लड़की के हाथ में जिसके ऊपर प्रेत था, और धीरेन्द्र ने वो पुस्तक दे करके कहा पढ़ो, क्या लिखा है इसके ऊपर। अब आप देखिए, भूत वाली बात समझ में आ जाएगी आपके। पुस्तक का क्या नाम था? श्री श्री रामकृष्ण कथामृत। और धीरेन्द्र अर्थात ये बाबा जो बाद में बनते हैं गौरांग दास जी, इन्होंने बचपन की बात इनकी, उस लड़की के हाथ में दिया पुस्तक जिसके ऊपर प्रेत था, और कहा कि पढ़ो इसका नाम क्या है पुस्तक का। तो श्री श्री रामकृष्ण कथामृत उसने नहीं पढ़ा, उसने पढ़ा श्री श्री कथामृत, श्री श्री कथामृत। तो धीरेन्द्र ने कहा पूरा पढ़ो ना, पूरा पढ़ो नाम इसका। तो फिर से बोली लड़की, पढ़ तो रही हूँ श्री श्री कथामृत। तो बार बार कहने पर भी वो रामकृष्ण नाम नहीं बोलती थी, क्योंकि भगवान का नाम है ना, परम सात्विक होता है प्रभु का नाम तो। और वो तमोगुणी होती है प्रेत की आत्मा। तो वो श्री श्री रामकृष्ण कथामृत की जगह श्री श्री कथामृत पढ़ती थी। बार बार कहने पर भी वही रामकृष्ण नहीं बोलती थी, रामकृष्ण बोल ही नहीं पाती थी वो, श्री श्री कथामृत पढ़ती थी। तब धीरेन्द्र समझ गए कि किसी प्रेत ने उस बालिका के देह में प्रवेश किया है। तो उन्होंने उसे ललकारते हुए कहा, अब आप देखिए, संत गौरांग दास जी महाराज बचपन में कितने निर्भीक थे। वो जोर से ललकारते हुए बोले, ललकार रहे थे प्रेत को, लड़की को नहीं, लड़की के ऊपर वो प्रेत का आवेश था। तो उन्होंने डांट कर कहा, तुम यहाँ से चले जाओ, नहीं तो अच्छा नहीं होगा। तो लड़की के ऊपर जो प्रेत था वो बोला, मैं नहीं जाऊंगा, तुम्हें जाना होगा। और फिर अब फिर वही लड़की के ऊपर प्रेत बोला, नहीं जाऊंगा, नहीं जाऊंगा। तो गौरांग दास जी जो बचपन में थे, धीरेन्द्र नाथ जी, वो बोले, मैं तो जाता हूँ वो ओझा को बुलाने, मैं जा रहा हूँ ओझा को बुलाने। ओझा मतलब जो भूत को भगाता है। तो वो प्रेत जो लड़की के ऊपर था वो बोला, जा तुझे रास्ते में देखूंगा। तो धीरेन्द्र पहले अपने घर गए और माँ से बोले, माँ आज रात चारू के घर सोऊंगा मैं। तो देखो साधारण बालक होता ना कोई, तो कहता मैं उस चारू के घर कभी जाऊंगा ही नहीं, क्योंकि उसके ऊपर प्रेत है। और धीरेन्द्र नाथ क्या बोल रहे हैं माँ से, आज रात मैं चारू के घर सोऊंगा, उसकी बहन की तबीयत कुछ खराब है, तुम चिंता नहीं करना। माँ के बार बार पूछने पर भी उन्होंने यथार्थ बात नहीं कही, ये नहीं बताया कि प्रेत है उसके कन्या के ऊपर तो मुझे रहना वहाँ। और चारू के पास लौट करके बोले, तुम चिंता नहीं करना, मैं अभी ओझा को बुलाकर लाता हूँ। उन्होंने जैसे ही ये कहा, उसकी बहन फिर बोली, जा तुझे मैं रास्ते में देखूंगा। अब देखिए, यदि वो लड़की बोलती ना तो, तो ये बोलती कि देख देखूंगी, तो ये बोलती ना मैं रास्ते में देखूं, लेकिन वो भूत बोल रहा था, प्रेत, वो बोला कि जा मैं तुझे रास्ते में देखूंगा, ओझा बुलाने जा रहा है। तो धीरेन्द्र नाथ जी बोले, देख लेना, देख लेना कह करके धीरेन्द्र ओझा के घर की तरफ चल दिए, जो प्रेत भगाने वाला ओझा था। अब कई लोग इन बातों को जल्दी मानेंगे नहीं, लेकिन बातें सत्य हैं भक्तों। जिनको मामला कभी सामना ऐसा पड़ता है ना, वही लोग जान पाते हैं। तो मार्ग में बराबर उनके पीछे पीछे दूं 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 शब्द होता रहा। वो प्रेत अपनी शक्ति दिखाने की कोशिश कर रहा था।
अब धीरेन्द्र नाथ जी कोई साधारण बालक थोड़े थे, वो तो भगवान के भक्त थे, निर्भीक थे। आप कल सुन चुके हैं कि गोरा पलटन से मुकाबला लिया था, जो उनको सताने के लिए बूट से मार रही थी तंग रास्ते में, उससे भी मुकाबला लिया था अकेले। भूत से कहाँ डरने वाले थे। आओ भूत भगाने वाले ओझा के घर जा रहे हैं धीरेन्द्र नाथ जी, और उनको डराने के लिए, मारने के लिए, भूत की हिम्मत थी नहीं मार दे वो, लेकिन अपनी शक्ति दिखा रहा था। वो जब जा रहे थे तो मार्ग में बराबर उनके पीछे दूं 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 ऐसे शब्द आवाज होती रही। तो धीरेन्द्र हरिनाम का जप करते करते भगवान का नाम जपते चले जा रहे थे। वो समझ गए थे कि ये रामकृष्ण तो बोल भी नहीं सकता, इतनी भी शक्ति इसकी नहीं। और बस भगवान का नाम जपते हुए ओझा के घर पहुंचे और थोड़ी देर में उसे ले करके पूर्ण बाबू के भूतों वाली हवेली में आ गए और ओझा चारू की बहन के सामने जा बैठा और कुछ झाड़ फूंक करके फिर उससे पूछा, तुम कौन हो? उस लड़की के ऊपर आए हुए प्रेत से पूछा ओझा ने, तुम कौन हो? तो महाराज वो प्रेत जो था उस लड़की के ऊपर जो आवेश किए हुए था वो बोला, हेम बाबू का लड़का। तो ओझा ने पूछा, नाम क्या है? वही जो तुम लोग जपा करते हो। हाँ, नाम बोल नहीं पा रहा था, भगवान का नाम था इसलिए नहीं बोल पा रहा था। उस प्रेत ने कहा, वही जो तुम लोग जपा करते हो। बात ये थी भक्तों कि हेम बाबू के लड़के का नाम था राम, और अब वो प्रेत बना हुआ था। अब पूरे वो, वो ओझा पूछ रहा है कि नाम क्या है तुम्हारा? तो राम नाम नहीं बोल पा रहा था, क्योंकि राम तो भगवान का नाम। अब यही बोला संकेत से कि वही मेरा नाम है जो तुम लोग जपा करते हो। तो ओझा ने कहा, तुम्हारा शरीर कहाँ छूटा? तो प्रेत बोला, कलकत्ते में। ओझा ने पूछा, क्या हो गया था, कैसे शरीर छूटा? तो प्रेत बोला, कालरा। तो यहाँ क्यों आए हो? उसने प्रेत ने कहा, ये जगह अच्छी लगती है। तो ओझा ने पूछा, तुम्हारे साथ और भी कोई है?
उस महाराज प्रेत ने कहा, चार और हैं, वो बगल के घर में रहते हैं। और भक्तों, बगल में पूर्ण बाबू का दूसरा मकान था, वहाँ चार रहते हैं। तब धीरेन्द्र नाथ ने पूछा, इस लड़की से तुम्हारा क्या संबंध है? तो प्रेत बोला, यह मुझे अच्छी लगती है। फिर पूछा, इस पर तुम क्यों आए हो? तो महाराज वो बोला कि तुम लोग वेश्यालय क्यों जाते हो? धीरेन्द्र नाथ ने उस प्रेत से मृत्यु के बाद जीव की अवस्था के संबंध में बहुत सी बातें पूछी, जिनका उसने उत्तर दिया। उसने जो कुछ कहा उसका सार मैं आपको बता रहा हूँ। जो प्रेत ने बताया था ना, उस बात का सार। मृत्यु के बाद शरीर छूट जाता है, पर वासनाएं नहीं छूटती हैं। वासनाओं के कारण ही जीव को प्रेत योनि मिलती है। यह योनि दुखदाई है, और दुखदाई इसलिए भक्तों की वासनाओं की पूर्ति के लिए जीव छटपटाता रहता है, पर उनकी तृप्ति का साधन रूप देह न रहने के कारण उसे असह्य वेदना होती है। क्योंकि वासना की तृप्ति के लिए शरीर चाहिए ना, और प्रेत के पास शरीर तो रहता नहीं, वो तो वात रूप होता है, वायु रूप होता है। भौतिक शरीर पंचभूत का तो होता नहीं उसका, तो वासना का पूर्ति तो होती नहीं उसके शरीर से, वो छटपटाता है। जैसे किसी का प्यास के मारे दम निकला जाता हो और वो पानी न पी सके। आप ऐसे समझ लीजिए कि पानी रखा हो और पी नहीं सकता, क्योंकि मुंह उसका खुलता नहीं पानी के लिए, वो सुई के नोक के बराबर छेद हो जाता है उसके मुंह का, उसमें पानी नहीं जाता। तो ओझा के बार बार कहने पर भी जब उस प्रेत ने बालिका को न छोड़ा तो उसने मंत्र पढ़ करके पानी के छींटे मारना प्रारंभ किया, और छींटों के लगते ही वो जोर जोर से चिल्लाने लगा, जाता हूँ, जाता हूँ, जाता हूँ, बस बंद करो, बस करो, बस करो, मैं जा रहा हूँ। तो ओझा ने पूछा, कैसे पता चलेगा कि तू चला गया? वो बोला, आंगन में जो पेड़ है उसकी एक डाल टूट जाए तो समझ जाना कि मैं चला गया। तो ओझा ने फिर भी अपना काम जारी रखा, और थोड़ी देर में कड़कड़ कड़कड़ शब्द हुआ, आंगन के पेड़ की एक डाल टूटकर धम से गिरी, और डाल के टूटते ही चारू की बहन बिल्कुल स्वस्थ हो गई।
जो चारू की बहन भूतग्रस्त थी भक्तों, वो बिल्कुल स्वस्थ, कोई बीमारी नहीं उसकी। चारों ओर उनकी माँ ने धीरेन्द्र नाथ के साहस और उनकी कर्तव्य परायणता की बड़ी प्रशंसा की कि यदि धीरेन्द्र नाथ नहीं आए होते तो मेरी ये बहन कभी ठीक नहीं हो सकती थी। सब लोग कृतज्ञता से सिर झुका लिए कि बालक जरूर है धीरेन्द्र, लेकिन इसके अंदर तो बड़े बड़े हैं तो भी बढ़ करके बुद्धि, ज्ञान और शक्ति है। भक्तों, इसी समय वैद्यनाथ धाम में एक और घटना घटी जो साधारण होते हुए भी धीरेन्द्र नाथ के साहस और उनकी कर्तव्य निष्ठा का परिचय देती है। वे एक दिन रात्रि के समय अपने कमरे में बैठे चैतन्य चरितामृत का पाठ कर रहे थे। भक्तों, जब धीरेन्द्र चैतन्य चरितामृत का पाठ कर रहे थे, ठीक उसी समय बाहर से किसी महिला की आर्त पुकार सुनाई दी और वो भाग कर बाहर गए कि कौन इस तरह से रो करके पुकार रहा। और देखा कि एक युवती को चार बदमाशों ने घेर रखा है। अब आप समझ जाइए कि एक बालक चार बदमाशों से मुकाबला कैसे करेगा। लेकिन धन्य है साहस सात्विक महापुरुष का, उस भक्त का, उस संत के बालपन में विराजमान बालक का साहस कितना अद्भुत था कि उसने देखा जब धीरेन्द्र बालक ने कि एक युवती को चार बदमाश घेरे हैं, पकड़ रखे हैं और उसको घसीट करके कहीं अंधेरे में ले जाना चाहते हैं। और उनकी नीयत बहुत खराब थी चार बदमाशों की। उसको उठा करके कहीं ले जाना चाहते थे। उसके साथ उन लोगों का बहुत गलत इरादा था कि चारों मिल करके उसको गंदे तरीके से भोग्य बनाना चाहते थे। तो चार बदमाश पकड़ रखे थे उस युवती को और शोर मचाने पर भी वो उसे महाराज छोड़ नहीं रहे थे, लेके भागना चाहते थे। और वो कह रहे थे नहीं चलेगी तो हम मार देंगे जान से। वो चारों इतने दुष्ट थे कि वो लड़की तो जाना नहीं चाहती थी, युवती भला उनके साथ क्यों जाती, वो जाना नहीं चाहती थी। तो वो कह रहे थे नहीं चलेगी तो हम मार देंगे, इसी समय मार देंगे, यहीं मार देंगे, इसलिए चल हमारे साथ चुपचाप।
तो ये अत्याचार देख करके धीरेन्द्र से सहन नहीं हुआ और उन्होंने पीछे से झपट कर एक व्यक्ति की गर्दन पेटुए की तरफ से कस कर पकड़ ली, अर्थात आगे की तरफ आ करके गर्दन तो पीछे से पकड़ा, लेकिन हाथ का जो उनका दबाव था अंगूठे का और उंगलियों का, वो गले की तरफ से था। तो टेंटुए की तरफ से गले की ओर से तो उसको कस के दबाया गर्दन उस आदमी की, जो दुष्ट आदमी था बदमाशों में से एक। और दो इस तरह से उसको अपने कब्जे में ले लिया दबा करके धीरेन्द्र ने। और दूसरे व्यक्ति ने उनकी ओर बढ़ते हुए कहा, कौन हो तुम, तुम्हारे घर की औरत है क्या ये? तो धीरेन्द्रनाथ के, उनके धीरेन्द्रनाथ के परिवार की तो नहीं थी वो, लेकिन सहज मानवता उनकी जो एक संत की थी ना, जागृत हुई कि ये चार बदमाशों के द्वारा आज ये बहुत घोर संकट में युवती पड़ गई है, ये चारों इसको ले जाना चाहते हैं। तो उन्होंने सोचा ये इसको मैं छुड़ाऊंगा। तो एक के तो गर्दन पकड़ के गला दबाया और जब दूसरा दौड़ कर आया, बोला तुम कौन हो, तुम्हारे घर की औरत है क्या ये? तो धीरेन्द्र नाथ पहले वाले व्यक्ति को तो गिरा दिए थे, गला दबा करके उसको गिरा दिया था, और फिर उसको छोड़ करके वो तो गिर पड़ा था, गला दब गया था उसका, और पर्वत की तरह उस दूसरे पर टूटे और उसको भी गर्दन दबा करके पृथ्वी पर उठा के पटक दिया। महाराज जब दो को पटक दिया तो बदमाशों के छक्के छूट गए कि अरे ये लड़का तो बहुत मजबूत है, ये तो दो को पटक दिया। और जब तीसरे को पकड़ने के लिए दौड़े हैं तब फिर महाराज वो समझ गए कि यहाँ तो जान हमारी चली जाएगी, हम इस स्त्री को उठा के ले नहीं जा पाएंगे। तो फिर वो भागना चाहे और पछाड़े हुए बदमाश को उन्होंने एक को पकड़ लिया। पर जब उसने गिड़गिड़ा करके क्षमा मांगी कि अब ये हम पाप नहीं करेंगे, हम किसी अबला को इस तरह से हम लोग उठा करके नहीं अपने हवस का शिकार बनाएंगे, चारों मिल करके उसको लेके जंगल में भाग रहे थे। बोले कि हम अब इस तरह से किसी, किसी भी महिला को उठा के ले नहीं जाएंगे, हमें माफ़ कर दीजिए। और आश्वासन दिया कि कभी भी ऐसा नहीं किसी के साथ करेंगे। तब उन्होंने छोड़ दिया उन चारों को और बता दिया कि ऐसा फिर किया तो मार देंगे तुम लोगों को। भाग गए। और वो माता जो थी वो हाथ जोड़ करके प्रणाम किया धीरेन्द्र नाथ को और कहा, आज तुम नहीं होते तो आज ही हमें छोड़ने वाले नहीं थे, हमको उठा ले जाते जंगल में।
तो कितनी हिम्मत थी कि चार बदमाशों से अकेले लड़ गए और उस महिला को छुड़ा लिया और उन चारों को भगा दिया और वो माफ़ी मांग के गए। ऐसी दैवी शक्ति थी धीरेन्द्र के अंदर। आगे इनका चरित्र आप और श्रवण करेंगे। आज इन महान पुरुष को, इन धीरेन्द्र नामक महान भक्त को, जो आगे गौरांग दास बाबा बनेंगे, प्रणाम करके यहीं विराम दे रहा हूँ। श्री राधे राधे, जय श्री राधे राधे।